तो आज मैं आपको बताऊंगा three tips on how you can get orders on day one of your cloud kitchen. Number one, aggressive pricing. Suppose आप burger बेच रहे हो और उसका मार्केट प्राइस सिक्सटी है, तो आप उसे एक वीक से लेके एक मंथ के लिए पचास में सेल करो, क्योंकि आप अभी नए हो इस फील्ड में। कस्टमर का ट्रस्ट पैदा करना है और एक टेस्ट भी डेवलप करना है उनकी टंग पे। और सबसे मेन बात, अपनी वैल्यू को भी स्टैब्लिश करना है। जब ये सब हो जाए तो आप वापस से प्राइस को सिक्सटी कर दो। अब आप मार्केट प्राइस पे भी आ गए हो, कस्टमर का ट्रस्ट भी आपके साथ है और टेस्ट भी आपके साथ है, तो ऑर्डर्स तो आने ही है। नंबर टू, मार्केटिंग, जिसमें सबसे पहले आता है ऑर्गेनिक मार्केटिंग। जैसे आप व्हाट्सएप पे स्टेटस लगा सकते हो, अपने जानने वालों को मैसेज कर सकते हो कि भाई मैंने नया cloud kitchen ओपन करा है, टेस्ट जरूर करना। फिर एड्स एंड प्रमोशन का यूज करो। डे वन के लिए Zomato पार्टनर ऐप पे अच्छे ऑफर्स रखो। जैसे मैं यहाँ ऑफर परसेंटेज बढ़ाता जा रहा हूँ, ऐसी ऑर्डर आने के चांसेस भी बढ़ते जा रहे हैं, बिकॉज अच्छे ऑफर्स तो हम सभी को पसंद आते हैं। नंबर थ्री, अट्रैक्टिव मेन्यू। जैसे मैंने यहाँ नाइन्टी परसेंट आइटम्स का फोटो लगाया हुआ है, तो कस्टमर को पता होगा उसके पास क्या आएगा, तो वो फोटो वाले मेन्यू से ऑर्डर करना ज्यादा प्रेफर करेगा। अगर आप लोगों के टिप्स काम आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना।